हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। अब हम बात करेंगे हमारी जो किताब है हमारा राजस्थान, उसके मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न उत्तर पाठ 9 से, ग्रामीण एवं शहरी प्रशासन। ठीक है, इसके बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हम यहाँ देख लेंगे, इससे बाहर आपके क्वेश्चन नहीं आएंगे। ठीक है ना, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नगरीय स्वशासन की इकाई है क्या है? तो आप कहोगे नगर पालिका भी है, नगर परिषद है, नगर निगम भी है, मतलब द ऑप्शन करेक्ट आंसर हो गया। हमारे देश में किस संविधान संशोधन विधेयक ने पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया? तो आप कहोगे तिहत्तरवें संविधान संशोधन। बहुत बार पढ़ चुके हैं आप मॉडल पेपर में भी, ठीक है ना। नगरीय प्रशासन के कार्य बताइए। तो नगरीय प्रशासन के कार्य क्या होते हैं? आप कहेंगे दो कार्य, एक अनिवार्य एक ऐच्छिक। अनिवार्य मतलब करने ही हैं उनको, ऐच्छिक मतलब उनकी मर्जी है। तो अनिवार्य में क्या आता है कि सबको शुद्ध पानी मिले, इसकी व्यवस्था करें, सड़कों पर रोशनी साफ सफाई की व्यवस्था करें, जन्म मृत्यु पंजीकरण करें और दमकल की व्यवस्था, मतलब बहुत सारे काम होते हैं जो अनिवार्य करते हैं। लेकिन ऐच्छिक में क्या आता है, ये इनकी इच्छा पर निर्भर करते हैं। जैसे सार्वजनिक बाग लगाना, मर्जी हो तो लगाओ, वृक्षारोपण करना नहीं भी करते हैं, ठीक है ना। वाचनालय, पुस्तकालय का निर्माण, स्टेडियम, आवारा पशुओं से छुटकारा, ये सारे क्या आ गए, ये आपके आगे ऐच्छिक कार्य में। फिर एक ग्राम सभा पर एक टिप्पणी लिखिए। तो ग्राम सभा पर टिप्पणी देखिए। ग्राम सभा पंचायत राज की आधारभूत संस्था है और ग्राम सभा का क्षेत्र एक राजस्व ग्राम होता है। सामान्यतः प्रत्येक ग्राम पंचायत की अपनी ग्राम सभा होती है, ठीक है ना। ये सबसे छोटी इकाई कह सकते हैं आप इसको, और ये हर गांव की अलग होती है और इसमें सभी मतदाता मिलके इसको सदस्यों को चुनते हैं और ग्राम सभा की बैठक में भाग लेने का अधिकार और कर्तव्य उन्हीं को होता है फिर, ठीक है ना। एक तरह से ग्राम सभा भारत में प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का उदाहरण है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। सामान्यतः हर तीसरे महीने में ग्राम सभा की बैठक बुलाई जाती है। आमतौर पे 26 जनवरी, 1 मई, 15 अगस्त, 2 अक्टूबर को ग्राम सभा की बैठक बुलाई जाती है और आवश्यकता पड़ने पर गांव का जो मुखिया होता है वो ग्राम सभा की बैठक कभी भी आयोजित करवा सकते हैं, रखिएगा। अगला है कि नगर परिषदों की, यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट हो चुका है, ठीक है ना, तो ध्यान रखिए। तो आंसर क्या लिखोगे, जिन शहरों की जनसंख्या 1 लाख से ज़्यादा और 5 लाख से कम होते हैं वहाँ पे नगर परिषदों की स्थापना की जाती है। ये स्थापना लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो नगर परिषद कहाँ होते हैं, जहाँ पे जनसंख्या 1 से 5 के बीच में होती है। 1 लाख से तो ज़्यादा होने चाहिए, 5 से कम होने चाहिए, वहाँ पे बनेगा नगर परिषद। बीएलओ कौन होता है? तो बीएलओ होते हैं अपने बूथ लेवल ऑफिसर, एक सरकारी कर्मचारी, ये कोई भी हो सकता है, पटवारी को बना सकते हैं, ग्राम सेवक, एलडीसी को, मतलब लिपिक और शिक्षक, टीचर। नॉर्मली आपने टीचर तो बहुत देखे होंगे, है ना, तो टीचर बीएलओ बना दिया जाता है ज़्यादातर मामलों में।
फिर है कि इनके कार्य क्या है, तो ये वह घर घर सर्वे कर 18 से अधिक आयु वाले युवक युवतियों का नाम मतदाता सूची में जोड़ते हैं। दूसरा, वह नए वंचित मतदाताओं को जोड़ना और पलायन कर चुके और मृत मतदाताओं के नाम सूची से काटने का कार्य करता है। ठीक है ना, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पढ़ लीजिए आराम से। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।